गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 11 september 2022 और 11 september से रिलेटेड जितने भी current affairs हो सकते हैं वो सारे के सारे आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरे डिटेल में समझाऊंगा। सो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिएगा और वीडियो के एंड में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। सो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले पिछले कुछ दिनों के current affairs की क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में मंगल ग्रह पर नासा ने ऑक्सीजन की खोज की। पीटर अल्बर्स को इंडिगो का नया सीईओ बनाया गया। थर्ड क्वेश्चन है, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के साथ Maitri super power thermal project की शुरुआत की। फोर्थ क्वेश्चन है, आशीष कुमार को स्पाइसजेट एयरलाइन का नया सीएफओ बनाया गया। एंड फिफ्थ क्वेश्चन है, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का ब्रिटेन में निधन हो गया। चलिए आज की current affairs की ओर चलते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल जो है और 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है। आत्महत्याओं को रोकने के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से यह दिवस हर साल 10 सितंबर को मनाया जाता है। इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 100 दिन का रोजगार मुहैया कराने की महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है? तो इसका राइट आंसर है राजस्थान सरकार ने। अभी हाल ही में राजस्थान सरकार ने 100 दिन का रोजगार मुहैया कराने के लिए एक महत्वाकांक्षी योजना को शुरू की है। अब बात आई है राजस्थान की, तो राजस्थान से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री है अशोक गहलोत। वर्तमान जो राज्यपाल है वो है कलराज मिश्र। राजधानी है जयपुर। टोटल जिले जो हैं 33 हैं। राजकीय खेल जो है बास्केटबॉल है। राजकीय गीत जो है केसरिया बालम पधारो माहरे देश। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप देख लो राजस्थान के बारे में। सबसे बड़ा जिला जो है राजस्थान का वो है जैसलमेर। सबसे छोटा जिला जो है राजस्थान का वो है धौलपुर। ये सब मैंने भी आपको पिछले कई वीडियो में बताया है। सो हर बार इसलिए बताना ज़रूरी है क्योंकि कभी-कभी देखने से और सुनने से भी काफ़ी चीज़ें याद हो जाती हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजकीय पुष्प है रोहिरा। सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला है कोटा। सबसे कम साक्षरता वाला जिला है जालौर। अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन में पढ़ाई में हो रहे नुकसान की भरपाई के लिए राजस्थान सरकार ने राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम कार्यक्रम को शुरू किया था, इसे याद रखिएगा आप। और अभी हाल ही में एआई आधारित लोक अदालत राजस्थान में लॉन्च की गई है। और हाल ही में राजस्थान के सीकर जिले में यूरेनियम के विशाल भंडार पाए गए हैं। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में 10 गीगावाट सौर क्षमता पार करने वाला देश का पहला राज्य बना है राजस्थान। चलिए और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं।
और अभी हाल ही में एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला पहला राज्य बना है राजस्थान। और नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान में उड़ान योजना की शुरुआत की गई, जिसके अंतर्गत ग्रामीण लड़कियों को छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। तो ये सारे हाल फिलहाल के ही कुछ Current Affairs के क्वेश्चन है जिसे आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की दैनिक प्रेस वार्ता आयोजित करने वाले पहले भारतीय अमेरिकी बनकर इतिहास रचा है? तो इसका राइट आंसर है वेदांत पटेल। वेदांत पटेल जो हैं ये भारत के ही हैं। इन्होंने यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की दैनिक प्रेस वार्ता आयोजित की और ये पहले भारतीय अमेरिकी बनकर इन्होंने इतिहास रच दिया। तो इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में निवारण परमाणु हमले के लिए नए कानून को पारित किया है? तो इसका राइट आंसर है उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया ने अभी निवारण परमाणु हमले के लिए नए कानून को पारित किया है। इस क्वेश्चन को भी आप याद रखिएगा। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो दिवसीय केंद्र राज्य विज्ञान सम्मेलन का आयोजन सितंबर 2022 में किस शहर में किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर है अहमदाबाद में। दो दिवसीय केंद्र राज्य सम्मेलन का आयोजन सितंबर 2022 में ही किया जाना है, जो की जाएगी अहमदाबाद में। और अहमदाबाद जो है गुजरात का एक बहुत बड़ा शहर है। तो अब बात करेंगे गुजरात से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें की। देखिए, गुजरात के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वह है भूपेंद्र भाई पटेल। यहाँ के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वह है श्री आचार्य देवव्रत। और गुजरात के अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है, इसे याद रखना। गुजरात के अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। और अभी हाल ही में एनटीपीसी कच्छ के रण में भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क स्थापित करेगा एनटीपीसी। और हाल ही में नरेंद्र मोदी द्वारा गुजरात के भरूच में उत्कर्ष समारोह का वर्चुअल संबोधित किया गया था। और 10 अप्रैल 2022 को माधवपुर मेले का उद्घाटन रामनाथ कोविंद के द्वारा किया गया था। ये सारी चीज़ों को आप याद रखिए। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ने कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो अभी ए I F F के द्वारा the A I F F dot com platform को लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक के मामले में भारत 2021 में किस स्थान पर रहा है? तो इसका राइट आंसर है 132, 132वें स्थान पर रहा है। वर्ष 2021 में एक सौ इक्यानवे देशों की सूची में, 191 देशों की सूची में इंडिया जो है 132वें स्थान पर रहा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखिएगा।
चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में एलिजाबेथ द्वितीय चिकित्सा विभाग द्वारा 12 से 17 सितंबर तक रोगी सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा? कब से कब तक? 12 से 17 सितंबर तक। इसे आप याद रखिएगा। तो वो शहर है जयपुर। जयपुर में जो है 12 से 17 सितंबर तक आ, एलिजाबेथ द्वितीय चिकित्सा विभाग द्वारा रोगी सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन को भी आप याद रखना। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शहर में विश्व का पहला संस्कार केंद्र खोला जाएगा? तो इसका राइट आंसर है झुंझुनू में। राजस्थान के झुंझुनू में जो है विश्व का पहला संस्कार केंद्र खोला जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि देश भर में जितने भी बच्चे मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हैं उनको वहाँ संस्कार सिखाए जाएंगे, जिसका मेन मोटो यही है। चलिए बात करेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ कुशियारा नदी के लिए अंतरिम जल साझाकरण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। अब बात आई है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश से कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। वर्तमान की जो वहाँ राष्ट्रपति है वो है अब्दुल हमीद। वर्तमान प्रधानमंत्री जो है वो है शेख हसीना। और अभी हाल ही में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने काचा नदी पर बने बांग्लादेश चीन मैत्री पुल का उद्घाटन किया है। तो इस क्वेश्चन को भी आप याद रखिएगा। अब चलिए वीडियो के एंड में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। आज का पहला क्वेश्चन है, ग्रैमी अवार्ड 2022 में एल्बम ऑफ द ईयर किसे चुना गया? और सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने भारत के किस राज्य में पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन समर्पित किया है? तो इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले समय में आपको इसी तरह के और भी पावरफुल कंटेंट्स मिलती रहे। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं कल फिर से एक ही नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और जय।